जय माता रानी दोस्तों, मैं नीता आपका अपने चैनल neeta Vikram में स्वागत करती हूँ। माँ जगदम्बा लक्ष्मी के नाम का जयकारा ज़रूर लगाएं, कमेंट सेक्शन में जय माँ लक्ष्मी ओम नमो भगवते वासुदेवाय लिखें। आपके जीवन में पैसा, ताकत, शोहरत, आपकी हर इच्छा की पूर्ति ज़रूर हो जाएगी। आज shukarwar का दिन है, धन माँ लक्ष्मी आपके घर चली आएंगी। दोस्तों आज वीडियो की शुरुआत ही मैं आपके लिए एक विशेष उपाय से कर रही हूँ, बाकी चीज़ें तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी ही। आपकी जो जन्म कुंडली होती है, जब हम काल पुरुष की जन्म कुंडली देखते हैं तो सबसे पहले लगन में नंबर एक लिखा होता है और उसके बाद जो दूसरा घर होता है वहाँ दो लिखा होता है, जिसे हम वृषभ राशि भी बोलते हैं या टॉरस बोलते हैं। ये धन स्थान में है और साथ ही साथ ये वृषभ राशि शुक्र की राशि है, इसलिए आपके जीवन में शुक्र का बहुत महत्व होता है। जो लोग चाहते हैं उनके घर में पैसा ही पैसा आए, तो पति पत्नी जहाँ पे सुख से रहते हैं, प्यार से रहते हैं, वहाँ पैसा ज़रूर आता है। पति जब भी अपनी सैलरी घर लेके आए, दोस्तों आज के ज़माने में कई लोगों की सैलरी बैंक अकाउंट में आ जाती है, तो जब भी आपके अकाउंट में आपकी सैलरी आ जाए, कुछ पैसे विड्रॉ करिए, थोड़ी सी सफ़ेद रंग की मिठाई खरीदिए, शक्कर दूध से बनी हुई जो मिठाई होती है, सफ़ेद रंग की मिठाई खरीद लीजिए और कुछ पैसे जैसे कि 500 या 1000 रुपये आप ज़रूर अलग से निकालिए। ये दोनों चीज़ें घर ले जाएं और अपनी पत्नी के हाथ पे रख दें और आपकी पत्नी मिठाई और पैसे दोनों भगवान के चरणों में अर्पित करें। उसके बाद पति अपनी पत्नी का मुंह ज़रूर मीठा कराए। जिस घर में पति की कमाई से पत्नी का मुंह मीठा होता है, वहाँ पे लक्ष्मी जी स्वतः खिंची चली आती हैं। ये एक ऐसा अचूक उपाय है जो पुराने समय में सभी लोग किया करते थे, परंतु समय बदलने से, व्यवस्थाएं बदलने से इस उपाय को आजकल लोग नहीं करते हैं, जिसके कारण पैसा आने के बावजूद भी लोग बाग रोते रहते हैं, हमारे पास पैसा नहीं है, हमारा पैसा बचता नहीं है। बहुत तरह से आप लोगों को कष्ट रहता है। करके देखिए, 101% नहीं 1000% मैं गारंटी के साथ बोलती हूँ, जिन घर में धन की दिक्कत है, देखिएगा धन की दिक्कतें दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों आज का विशेष वीडियो शुक्र का विशेष उपाय, जहां मैं आपको बताने वाली हूँ दूध, दही, शक्कर, इनसे संबंधित ऐसी बातें जो लाएंगी पैसा, ताकत, शोहरत। आप इस वीडियो में बने रहिए और जल्दी से neeta Vikram चैनल सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करके और बाजू में बनी हुई घंटी के आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिए, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो पोस्ट करूँ तो आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन निःशुल्क प्राप्त हो जाए। आज का वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक कर लीजिए और परिवार मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करिए। दही, बहुत ज़्यादा धन की दिक्कत है, बहुत परेशानी चल रही है, सुख महसूस नहीं होता, तो shukarwar के दिन अपने सर पे थोड़ा सा दही लगा के नहा लें। आपके जीवन में जो दिक्कत है, धन संबंधी दिक्कतें हैं, आप देखेंगे जो अमीर लोग होते हैं उनकी स्किन कैसी होती है, एकदम चमकती हुई, ट्रांसपेरेंट, सफ़ेद गुलाबी सी स्किन। और वहीं अगर हम किसी गरीब को देखते हैं तो उसकी स्किन कैसी होती है, डल, रूखी सूखी। तो ये होता है शुक्र। शुक्र अपना प्रभाव देता है, केवल आपकी त्वचा पे ही नहीं, आपके जीवन पे तो बहुत भारी प्रभाव देता है। इसलिए दही दही क्या करता है, आपके सर की जो त्वचा है जो खराब हो गई है, सर में बालों में जिनके रूसी बहुत हो जाती है, खुश्की बहुत हो जाती है, यदि वो अपने सर पे हल्का सा दही लगा लेते हैं तो खुश्की तो दूर होगी ही होगी, साथ साथ धन भी आएगा। और दोस्तों ये दही आप जब अपने सर से लगा के स्नान करते हैं तो एक तरह से आपकी पूरी बॉडी पे आ जाता है। ये एक तरह का उपाय है या आपके जीवन में धन बढ़ाता है, क्योंकि ये आपकी शरीर पे जो खुश्की या सूखी हुई त्वचा है उसको उतार देता है, तो आपका शुक्र अच्छा कर देता है, और जिसका शुक्र अच्छा उसके पास धन अच्छा। दोस्तों आपने एक चीज़ बहुत बार देखी होगी, कई बार हम टीवी में जब सीरियल देखते हैं, बहुत सारी औरतें एक जगह जब पानी भरने जाती हैं तो अक्सर उनमें झगड़ा हो जाता है। वो बहुत छोटे-छोटे घरों में रहती हैं, आसपास बस्तियों में रहती हैं और बहुत तेज़-तेज़ आवाज़ में झगड़ा करती हैं। तो अब आपको क्या समझ में आता है, शुक्र कभी भी दोस्तों ऐसी जगह नहीं रहते जहाँ पे लड़ाई झगड़ा होता है। शुक्राचार्य जी, जिन्हें हम दानवों का गुरु कहते हैं, वो सफ़ेद रंग के वस्त्र धारण करे हुए हैं और हमारे ज्योतिष के अनुसार जहाँ पे शांति होती है, जहाँ पे ओज होता है, वहाँ शुक्र का वास होता है। तो यदि किसी भी घर में रहने वाली औरतें तेज़ तेज़ आवाज़ में चिल्लाती हैं, घर में नाटक होते हैं, घर में झगड़ा होता है, दंद फसाद होता है। अब औरतें ही नहीं, आदमी भी, कई जगह आदमियों की आदत होती है घर में आते के साथ ही चीखना, चिल्लाना, मारपीट, बच्चों पे झगड़ा, लड़ाई झगड़ा चालू। देखिएगा शुक्र कमज़ोर हो जाएगा, पैसा बहुत आएगा पर बचेगा नहीं। मैं लिख के दे रही हूँ, जिन घरों में ये आदतें होंगी वहाँ कभी भी पैसे की बरकत नहीं होगी। आदतों को सुधारिए, अपने घर को गली मोहल्ले में जहाँ झगड़े होते हैं उस तरह का घर मत बनाइए जैसे अमीरों के घर होते हैं। शांति से लोगों को अगर किसी की बात नहीं भी पसंद आती, बताते हैं, अपना डिसएग्रीमेंट देते हैं, पर उसके लिए चीखते चिल्लाते नहीं हैं। तो आप भी यदि आपको किसी की बात, किसी का व्यवहार ना पसंद आए, अपना बात बताइए, पर बताने का तरीका सौम्य रखिए। देखिए, हर घर में कुछ अच्छी चीज़ें होती हैं, कुछ बुरी चीज़ें होती हैं, बोलना हमें पड़ता है, परंतु बोलने के लिए चीखना, चिल्लाना या झगड़ा करना किसी भी उसमें उपयुक्त नहीं है, क्योंकि ऐसे में इन घरों में शुक्र के ऊपर मंगल का बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, मंगल हावी हो जाता है और इस तरह के लोगों के घर में पैसे का नाश हो जाता है। इस तरह के घर में लोगों को हमेशा एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए।
दोस्तों, एक्सरसाइज करने से आपका मंगल भी अच्छा रहेगा और पैसा भी बढ़ेगा। ये आज आपको इतने अद्भुत उपाय मैं बता रही हूँ जो कि आपके घर में पैसा बढ़ाएंगे। आप सोच लीजिए, किसी के घर में अगर पैसा एक्सरसाइज करने से बढ़ता है तो उस घर में सभी लोगों को थोड़ा ना थोड़ा एक्सरसाइज करना चाहिए। एक्सरसाइज यानी व्यायाम, जैसे कि आप वॉक लेके आइए, आप कोई ना कोई डांस करिए, कुछ करिए जिससे कि आपके घर में पैसा बढ़े। आप लोग अगर चाहते हैं पति पत्नी में बहुत प्यार बना रहे। अब दोस्तों, जब शादी होती है तो ज्योतिष में ये आपकी जो शादी होती है या आपके सातवें घर से देखा जाता है, जिसे कलत्र भी कहते हैं। बड़ा अजीब सा शब्द है, आप लोग सोच रहे होंगे। अब मैं आजकल आपसे ज्योतिष की इसलिए बातें करती हूँ क्योंकि बहुत जल्दी आप neeta Vikram एस्ट्रो पे, यानी ये मेरा इंस्टाग्राम है, आप यहाँ आके मुझसे जुड़िए, मैं आप सबसे बातें करूँगी और आपकी जो परेशानियाँ होंगी हम उनको बात बात करके सुलझाएंगे और आपको मिलेंगे अचूक उपाय। तो आप Neeta Vikram astro, astro Neeta Vikram Instagram पे जाइए और मुझे फॉलो करिए। बहुत जल्द आपके लिए बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियो लेके, अच्छी अच्छी बातें लेके और रोज़ आपके साथ लाइव चैट करके हो सकता है मैं जुड़ूँ। अगर आप लोग मुझे फॉलो करते हैं तो मुझे बहुत खुशी होगी और मैं आपके साथ जुड़ के आपकी समस्याओं को, आपकी कुंडलियों की समस्याओं को सुलझाने का प्रयास ज़रूर करूँगी। अभी हम बात कर रहे हैं शुक्र और पैसे की। दो बातें मैंने आपको बता दी, मिठाई से और झगड़ा दूर करके यानी एक्सरसाइज करके आपके घर पैसा आ रहा है। अब दोस्तों, घर में आप चाहते हैं लक्ष्मी सदैव बनी रहे, लक्ष्मी बहुत प्रसन्न रहे, पर कई बार ऐसा होता है कि बहुएं अपनी सास ससुर का मान सम्मान नहीं करती, तो ये बहुत गलत बात है क्योंकि इस तरह हम अपने घर में गुरुओं का अनादर करते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया, शुक्र ग्रह को बिल्कुल ये पसंद नहीं है कि हम अपने घर के बड़े बुजुर्गों का अनादर करें। तो आपकी सास भले कैसे ही स्वभाव की हो, यहाँ पे मैं कई बार लोग बाग बोलते हैं मेरी सास बहुत ऐसी है वैसी है। देखिए, सबका स्वभाव अलग-अलग होता है, आप समझदार हैं। आप यदि चाहते हैं आपके घर में धन की बरकत हो तो आप shukarwar के दिन कुछ ना कुछ घर में मीठा बनाएं, कोई खीर बना लें, साबूदाने की, मखाने की खीर, और उसमें थोड़ा मिश्री डालिए। मिश्री डालना बहुत ज़रूरी है, मिश्री शरीर को फ़ायदा भी करती है और आपके रिश्ते सुधारती है। और इस खीर का भोग आप माँ लक्ष्मी को लगाएं और उसके बाद अपने घर में किसी बड़ी बुजुर्ग औरत को ये खीर दे दीजिए। देखिएगा घर में कैसे पैसा ही पैसा आएगा और घर के लोगों के रिश्ते इतने अच्छे हो जाएंगे। इवन घर के बच्चे भी इस खीर को खाएं क्योंकि इसमें मिश्री डली है और माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद इस खीर को मिला हुआ है। आपके घर में जो लोग इस तरह के उपाय करेंगे, अगर आप अभी से ये उपाय करना शुरू करते हैं तो एक या दो महीने में आप मुझे खुद आके बताएंगे कि आपने ये कार्य करा और आपके कार्य बनने लगे। जिन लोगों के कार्य नहीं बन रहे हैं वो लोग दही वाला उपाय ज़रूर कर लें, क्योंकि जब तक आपके ऊपर कृपा नहीं होगी शुक्र की, आपके घर में धन नहीं रुकेगा और धन का सुख तो आपको मिलेगा ही नहीं। shukarwar का दिन है तो लक्ष्मी सूक्त का, श्री सूक्त का पाठ जरूर करिए, श्री सूक्त का पाठ जरूर करिए।
और अगर घर में श्रीयंत्र है तो लोग मुझसे पूछते हैं हम कैसे पूजा करें। श्रीयंत्र के ऊपर आप अष्टगंध चढ़ाइए, पीले रंग की सरसों चढ़ाइए, ये दोनों ही चीज़ें हम चढ़ाते हैं। मेरे घर में भी आ, है श्रीयंत्र, तो मैं उसका नियमित पूजन करती हूँ, अष्टगंध चढ़ाती हूँ और पीली सरसों चढ़ाती हूँ। पीली सरसों नहीं मिले तो चंदन चढ़ा दीजिए, लाल रंग का रक्त चंदन आता है वो चढ़ाया जाता है। शुद्ध देसी घी का दीपक जलाते हैं और श्रीयंत्र का पूजन करने के लिए मंत्र आपको बता रही हूँ। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीम श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः। श्रीयंत्र नहीं भी है तो भी ये मंत्र आप जरूर बोलिए, प्रतिदिन आप कम से कम 108 बार बोलिए, देखिएगा अद्भुत कृपा होगी। और जिन लोगों को बहुत गुस्सा आता है वो अपने हाथ में स्फटिक का ब्रेसलेट पहनिए। दोस्तों, स्फटिक आपके शरीर को ठंडक देता है और आपके गुस्से को कंट्रोल करता है। तो जीवन में आप सभी को सफलता मिलेगी, तरक्की मिलेगी, पैसा, ताकत, शोहरत सब मिलेगा। और आज का वीडियो जिन लोगों को पसंद आ गया है, जिन लोगों ने ठान लिया है कि अब वो अपने शुक्र को अच्छा करेंगे और मेरे बताए हुए कुछ छोटे-छोटे से उपाय करेंगे, तो ये वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और इसी प्रकार मुझसे जुड़े रहिए। neeta Vikram एस्ट्रो में मुझे आप इंस्टा पे ज़रूर फॉलो करिए, इंस्टाग्राम में ज़रूर फॉलो करिए। जल्दी आपसे मिलती हूँ एक नया वीडियो लेके, तब तक के लिए जय माता रानी। दोस्तों, अपना ख्याल रखिए।